Hello everyone, welcome back to our class. History की क्लास है आज और हिस्ट्री की क्लास में आज पढ़ोगे आप मॉडर्न एज की पूरी टाइमलाइन 1905 से 1905 से जब तक भारत आज़ाद हुआ था, यानी कि 1947 तक। इसको आपने एक स्टोरी की तरह पढ़ना है कि 1905 में क्या हुआ, फिर 1906 में कौन-कौन से काम हुए, 1907 में। तो आपको अपने आप ही कुछ दिन में फील होगा कि आपको पूरा पता चल गया, पूरी स्टोरी याद हो गई है कि 1905 से और 1947 तक क्या-क्या काम हुए। उससे पहले का जो भी शिक्षा का विकास है या प्रेस है वो सारी, या प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है, वो सब चीज़ें हम कर चुके हैं। अब सबसे पहले हुआ था बंगाल का विभाजन। तो इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन बस बनता है कि किस वायसराय ने बंगाल का विभाजन कराया था या किसके शासनकाल में हुआ था, तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में बंगाल का विभाजन हुआ था। अब आप बंगाल का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर जनरल और भारत का गवर्नर जनरल और भारत का वायसराय, इन चार तीनों चीज़ों में आपको पता चल गया होगा कि कौन क्या था। ये आपने आपको मैंने कल भी बताया था। और कब हुआ था, ये हुआ था आपका 1905 में। 1905 से स्टार्ट हो गया है। अब बंगाल का विभाजन ही क्यों हुआ था? वैसे तो अंग्रेजी अंग्रेजों के हिसाब से ये यहाँ के जो है विकास करने के लिए इन्होंने बंगाल का विभाजन कर रहे थे, लेकिन एक्चुअल में ये क्या कर रहे थे, बंगाली राष्ट्रवाद, जो राष्ट्रवाद की विचारधारा वहाँ पे पनप रही थी उसको दुर्बल करना चाह रहे थे, कमज़ोर करना चाह रहे थे। बंगाल क्या हो गया था उस टाइम पे, क्रांतिकारियों का केंद्र बन चुका था। मुख्यतः जो भी क्रांतिकारी घटना हो रही थी वो बंगाल वाले एरिया, बंगाल, बिहार, उस टाइम पे उड़ीसा, ये सब एक साथ होते थे, वहाँ से शुरू हो रही थी। तो इन्होंने क्या करा, लॉर्ड कर्जन ने वहाँ की राष्ट्रवाद की विचारधारा को कम करने के लिए इन्होंने बोल इन्होंने बंगाल विभाजन का निर्णय लिया और बोला इन्होंने कि हम यहाँ पे प्रशासनिक सुविधा देने के लिए बंगाल का विभाजन कर रहे हैं। तो घोषणा जो हुई थी ये हुई थी 20 जुलाई को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई और 16 अक्टूबर को ये प्रभावी हो गया कि यानी कि 16 तारीख से अब बंगाल का विभाजन होगा। तो उस दिन शोक दिवस भी मनाया गया था संपूर्ण भारत में। अलग-अलग जगह में अलग-अलग तरीके से विरोध किया गया और शोक दिवस मनाया गया था 16 अक्टूबर को। तो क्वेश्चन बन सकता है निम्न में से शोक दिवस की, बंगाल विभाजन के विरोध में शोक दिवस निम्न में से किस तारीख को मनाया गया था, तो 16 अक्टूबर, और 16 अक्टूबर को ही ये प्रभावी हुआ था। लेकिन जब 20 जुलाई को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी, अंग्रेजों ने इसकी घोषणा कर दी थी कि 16 तारीख को हम बंगाल का विभाजन करेंगे, तो इसके बीच में 7 अगस्त को 7 अगस्त को बंग बंग भंग आंदोलन शुरू हो गया था। इसका नाम था बंग भंग आंदोलन और इसका जो नेतृत्व किया था ये किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। ये थे बंगाली, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने बंग बंग भंग आंदोलन का नेतृत्व किया था।
अब है कि एक क्वेश्चन बना है कि बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव किसने दिया था? ये दिया था कृष्ण कुमार मित्र ने, और संजीवनी पत्रिका इन्होंने चलाते थे, उसमें इन्होंने कहा था कि बंगाल के लोगों को ब्रिटेन की वस्तुओं का बहिष्कार शुरू कर देना चाहिए। अब एक बारी तो बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में। अब इस विभाजन को मतलब लोग लड़ते रहे, जो कुछ भी होता रहा। इसके बाद ये हुआ रद्द 1911 में, ये आपको ध्यान रखना है। और उसी टाइम ये घोषणा हुई थी कि जो राजधानी कलकत्ता है हमारे देश की, वो दिल्ली शिफ्ट हो जाएगी। तो राजधानी परिवर्तन भी कब घोषणा की गई? 1911 में। घोषणा 1911 में हुई थी और 1912 में शिफ्ट हुई थी, वो मैं आपको बताऊंगी आगे जब होगा। तो पहले आप यहाँ पे देख लीजिए कि जो मेन क्वेश्चन है कि बंगाल का विभाजन रद्द कब हुआ था। जो 1905 वाला था वो हुआ था 1911 में रद्द, और डेट क्या थी? दो बारह दिसंबर। और राजधानी दिल्ली, दिल्ली जो है वो राजधानी दिल्ली बनाने की घोषणा हुई थी। और जो बंगाल था ये तीन प्रांतों में बट गया था, एक तो बंगाल, उड़ीसा और बिहार। बिहार और उड़ीसा को यहाँ से अलग कर दिया गया। अब जो बंग भंग आंदोलन हुआ था उसका नेतृत्व अलग-अलग जगह में लोग कर रहे थे। मैंने पहले भी बताया पूरे देश में विरोध चल रहा था। तो बम्बई में कर रहे थे, बम्बई और पुणे में लोकमान्य तिलक, बाल गंगाधर लोकमान्य तिलक। पंजाब और उत्तर प्रदेश में हो रहा था अजीत सिंह और लाला लाजपत राय के द्वारा। दिल्ली में हो रहा था सैयद हैदर रजा। ये क्वेश्चन बना हुआ है कि बंग भंग आंदोलन या बंगाल के विभाजन का विरोध दिल्ली में उसका नेतृत्व कौन किसने किया था? तो सैयद हैदर रजा ने। मद्रास में चिदम्बरम ने। और इसी टाइम पे जो वंदे मातरम है ये राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत शीर्ष गीत बन गया था। अब 1905 हो गया, 1905 में ही कुछ और चीज़ें हुई हैं और 1906। अब 1905 में एक तो हो गया बंगाल का विभाजन, और दूसरी जो कांग्रेस का अधिवेशन है, कांग्रेस के अधिवेशन भी कुछ कुछ आपको याद रखने हैं। तो ninety nine zero nineteen zero five और नाइनटीन ज़ीरो सिक्स, उन्नीस सौ पाँच और छः यहाँ पे देख रहे हो आप, यहाँ पे केवल कांग्रेस के अधिवेशन की बात हुई है। बाकी 1906 में एक बहुत इंपॉर्टेंट काम हुआ था, वो हुआ था मुस्लिम लीग की स्थापना, वो आपको मैं नीचे बताऊंगी। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, ऊपर आपने एक चीज़ तो देख ली, अब देख ऐसे ही आप समझते रहेंगे। जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1905 का, इसकी जो अध्यक्षता की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, और इन्होंने बनाया था भारत सेवक समाज भी। और जो महात्मा गांधी थे उनके राजनीतिक गुरु भी इनको कहा जाता था, गोपाल कृष्ण गोखले को। और ये अधिवेशन हुआ था बनारस में।
उसके बाद 1906 में हुआ था जो अधिवेशन, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसकी अध्यक्षा, अध्यक्षता की है दादा भाई नौरोजी ने और ये हुआ था कलकत्ता में। और पहली बार जो स्वराज की मांग की गई थी कांग्रेस के किस अधिवेशन में की थी, वो की गई थी 1906 में। स्वराज शब्द पहली बार किसने यूज किया था, वो मैंने आपको बताया था, ये किया था दयानंद सरस्वती ने। और स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा दिया था बीजी लोकमान, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने, बीजी तिलक ने। और पहली बार कांग्रेस का ऐसा कौन सा अधिवेशन था जहां स्वराज की मांग की गई थी, वो था 1906 का कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता का। इसकी जो अध्यक्षता की है दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी को great grand old man of India ये कहा जाता था दादा भाई नौरोजी को। और पहले भारतीय जो थे कि ब्रिटिश संसद के जो सदस्य बने थे 1892 में, वो बने थे दादा भाई नौरोजी। ये क्वेश्चन बहुत बार बनता है कि ऐसे पहले भारतीय कौन थे जो ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे। और जो कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं ये किस किस अधिवेशन में रहे थे, तो ये 1886 में, 93 में और 1906 में। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात आती है कि 1907, 1907 से पहले यहाँ पे पहले 1906 का पूरा देख लीजिए। आपने देख लिया ऊपर तो कि दो चीज़ें हुई हैं जो अधिवेशन हुए कांग्रेस के। अब जो मेन काम हुआ था उस टाइम पे बना था मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग की स्थापना किसने करी थी? ये करी थी नवाब सलीमुल्लाह खान ने। ये नाम आपको कुछ ध्यान रखने हैं, एक नवाब सलीमुल्लाह खां और आगा खां। इसने स्थापना करी थी, कहाँ की थी? ढाका में। ढाका कहाँ है वर्तमान में? बांग्लादेश में। और मुख्यालय कहाँ बनाया गया मुस्लिम लीग का? मुख्यालय बनाया गया लखनऊ। और प्रथम अधिवेशन, अधिवेशन हुआ था कराची में। 1906 में स्थापना हुई, फिर एक साल बाद इनकी मीटिंग हुई, अधिवेशन हुआ, वो हुआ आपका कराची में। और उसकी जो अध्यक्ष बने थे वो बने थे आगा खां, प्रथम अध्यक्ष के। और दो चीज़ें ये हैं कि ढाका में स्थापना हुई और मुख्यालय बना था लखनऊ में। अब 1907 में, 1907 में हुआ था सूरत का अधिवेशन। सूरत का अधिवेशन में क्या हुआ था, जो कांग्रेस थी ये दो विचारधाराओं में बट गई। एक तो हुआ गरम दल और एक हुआ नरम दल। नरम दल में अधिकतर उदारवादी लोग आते थे और गरम दल में जो उग्र विचारधारा के लोग थे वो आते थे। और जो सूरत का अधिवेशन हुआ, इससे पहले इसकी जो नींव पड़ गई थी ये 1906 से ही स्टार्ट हो गई थी। यानी कि जब दादा भाई नौरोजी जिसमें अध्यक्ष बने थे उसी अधिवेशन से इसकी नींव स्टार्ट हो गई थी। अब जो नेतृत्व तो गरम दल का किया था वो करा था बाल गंगाधर तिलक ने। इन्होंने अलग से, वैसे जो गरम दल वाले थे इन्होंने खुद ही इनको बाहर कर दिया था न, नरम दल वालों ने गरम दल वालों को बाहर कर दिया था। और इस अधिवेशन की जो जो सूरत में हो रहा था, पहले इसके अध्यक्ष बनना चाहते थे तिलक, बट चूंकि ये गरम दल की विचारधारा से तो इनको नहीं बनने दिया गया और अध्यक्ष बने रास बिहारी बोस। और इस वजह से कांग्रेस थी ये दो भागों में बट गई, गरम दल और नरम दल। उसके बाद ठीक 1916 में कांग्रेस वापस एक हुई थी, गरम दल वाले भी कांग्रेस में मिल गए थे और 1916 में ही मुस्लिम लीग भी कांग्रेस के साथ इनका विलय हुआ था। यानी कि 1916 का फिर से इम्पोर्टेंट है, ठीक 10 साल बाद। अब 1907 तक आपने देख लिया है। अब 1908 में कुछ एज सच इम्पोर्टेंट नहीं हुआ। फिर हुआ 1909 में मार्ले मिंटो सुधार। मैंने आपको ये पॉलिटी की क्लास में भी बताया, मार्ले मिंटो सुधार। इसमें क्या हुआ कि सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, जैसे मुस्लिम लीग बनी 1906 में, ये गए जो वायसराय था उस टाइम लॉर्ड मिंटो, उसके पास गए और इन्होंने बोला कि हमको अपना अलग निर्वाचन क्षेत्र चाहिए। तो उस टाइम पे जो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 बना था, जिसे बोला जाता है मार्ले मिंटो। मार्ले था भारत का सचिव और मिंटो था उस टाइम पे वायसराय। तो इसके तहत क्या करा इन्होंने, मुसलमानों के लिए अलग जो है प्रतिनिधित्व दे दिया, अलग निर्वाचन क्षेत्र दे दिया। और जो देश के विभाजन का बीज जो बोया गया था, यानी कि 1947 में जो भारत और पाकिस्तान बना, वो इसी टाइम बो दिया गया था। 1909 हुआ, फिर 10 में कुछ नहीं हुआ है, फिर हुआ 1911। 1911 में हुआ एक तो जो मैंने पहले बताया कि बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में, वो रद्द होके 1911 में रद्द हुआ, वो 12 दिसंबर 1911 में। और राजधानी परिवर्तन, राजधानी परिवर्तन बंग कलकत्ता से दिल्ली लाई गई, ठीक है। और उस टाइम पे जो लॉर्ड हार्डिंग, ये याद रखना है कि वाइसराय कौन था, हार्डिंग। तो ये हर्डल पैदा कर रहा था। हर्डल मतलब होता है कि जो विरोध कर रहा हो किसी चीज़ का, ये हर्डल आप ऐसे याद कर सकते हो, हार्डिंग से मतलब हर्डल, कि हर्डल पैदा कर रहा था राजधानी कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट करने में। और उस टाइम पे इस पे जब इसकी जो यात्रा निकल रही थी वहाँ पे बम भी फेंका गया था, तो ये एक क्वेश्चन बना था। और सेम उसी टाइम पे ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम का भारत आगमन हुआ था। तो जब आगमन हुआ था तो वहाँ पे बम फेंका गया था 12 दिसंबर 1911 को। उसी दिन ये घोषणा हुई थी कि अब राजधानी दिल्ली परिवर्तित की जाएगी। और 1 अप्रैल 1912 को ये बंगाल विभाजन रद्द होके बिहार उड़ीसा अलग हो गए थे। यानी कि घोषणा तो 1911 में हो गई थी और 1912 में अलग हुए। सेम 1912 में ही राजधानी परिवर्तित हुई।
अगर घोषणा शब्द आया कि राजधानी परिवर्तन की घोषणा कब हुई तो 1911, और राजधानी शिफ्ट कब हुई तो 1912। तो मोस्टली 1911 ही ऑप्शन में दिया जाता है। फिर हुआ मेन 1912 के बाद आया आपका 1916 यानी लखनऊ समझौता। मैंने बताया बहुत इंपॉर्टेंट समझौता है, बहुत जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट हुई थी, एक तो गरम दल और नरम दल एक हुआ था और एक कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था। मुस्लिम लीग ने जो अलग निर्वाचन क्षेत्र मांग लिया था अपने लिए 1909 में मार्ले मिंटो सुधार में, तो 1916 में कांग्रेस ने इसको मान लिया कि ठीक है भाई चलो तुमने अलग निर्वाचन क्षेत्र मान लिया है। यहाँ पे देखिए कि मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग को स्वीकार कर लिया गया था कांग्रेस द्वारा 1916 में। उसके अलावा गरम दल और नरम दल जो अलग हुए थे वो तिलक और बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट, इसके द्वारा ये वापस एक हो गए। इन, इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, अलग करने में भी तिलक की थी और मिलाने में भी इनकी भूमिका थी, इन्होंने वापस मिला दिया। और जो कांग्रेस और लीग के बीच जो योजना बनी थी, जो समझौता हुआ था, इसमें जो भूमिका निभाई थी वो निभाई थी मोहम्मद अली जिन्ना ने। स्टार्टिंग के टाइम में मोहम्मद अली जिन्ना जो था वो राष्ट्रवादी था, वो ऐसे कट्टर मुस्लिम मुस्लिमवादी नहीं था, वो राष्ट्रवादी था। बाकी आगे मैं आपको स्टोरी बताती रहूँगी। और जो लखनऊ समझौते की जो अध्यक्षता की थी वो करी थी अंबिका चरण मजूमदार ने। अब 1916 तक भी हो गया है। आगे देखते हैं 1916 में और क्या काम हुआ था। 1916 में बना था होम रूल लीग आंदोलन। ये होम रूल से के नाम से ही आता है हिंदी में और इंग्लिश दोनों में। कई बार इसका नाम गृह शासन आंदोलन भी आया हुआ है। तो जो टफ है वो है गृह शासन आंदोलन, ये नाम बहुत कम लोगों ने सुना होता है। तो होम रूल का ही दूसरा नाम है गृह शासन आंदोलन। अब इसकी जो स्थापना हुई थी ये दो दो जगह हुई है। एक तो तिलक ने अपना होम रूल बनाया था जो बनाया था 28 अप्रैल 1916 को, और एनी बेसेंट ये बनाया था पूना में, और एनी बेसेंट ने अपना अलग बनाया था 3 सितंबर 1916 को मद्रास में। ये आ, मराठा के नाम से, मराठा और केसरी में इसके बारे में बात की गई थी। और न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ, आपको पता है कि एक एनी बेसेंट ने लिख, एनी बेसेंट की पत्रिकाएं थी, इसके बारे में इसके बारे में बोला जाता था। और कब बना था ये? तो जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था उस टाइम पे इसकी स्थापना हुई थी। यानी 1914 से प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था, उसकी जो प्रोसीजर थी वो स्टार्ट हो गई थी। 1916 में होम रूल, दोनों होम रूल बन गए थे। और होम रूल एक कब हुए तिलक और एनी बेसेंट के, वो हुए थे आपके 1918 में, दोनों को मिलाकर एक कर दिया गया। तो क्वेश्चन सिंपली ये बनता है कि होम रूल लीग की, लीग की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी आपकी 1916 में, 1916 में। आपको सिंपली ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है मोस्टली। और एनी बेसेंट क्या थी, ये थी आपकी फेबियन आंदोलन की प्रस्तावक, फेबियन आंदोलन। अब गांधी जी जो थे इनके कुछ प्रारंभिक आंदोलन हुए थे। अब ये जो टाइम है ये है मोस्टली 1918, 19 और 20 का, ठीक है। इसमें देखते हैं कि कौन से कब हुए थे, क्या हुआ था। पहले इसमें थोड़ा बहुत गांधी जी के बारे में पढ़ेंगे। अब गांधी जी जो थे वो 21 वर्ष तक दक्षिण अफ्रीका में रहे थे। तो ये क्वेश्चन बनता है कि गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में कितने समय तक वो रहे थे, तो 21 साल तक। जब वो 24 वर्ष की उम्र में 1893 में डरबन चले गए थे और वहाँ से लौटे वो जनवरी 1915 में वो भारत लौटे थे। तो ये क्वेश्चन भी बना है बहुत बारी कि गांधी जी भारत स्वदेश कब लौटे थे, 1915 में। उसके बीच में वो एक बारी भारत आए थे जब, तो उन्होंने कलकत्ता अधिवेशन जो कांग्रेस का हुआ था 1901, इसमें भाग लिया था। अध्यक्ष नहीं बने थे, केवल भाग लिया था। तो अगर क्वेश्चन बने कि निम्न में से कांग्रेस के किस अधिवेशन में गांधी जी ने सर्वप्रथम भाग लिया था, तो वो था कलकत्ता अधिवेशन 1901। अब गांधी जी ने जो वहाँ पे दक्षिण अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में क्या-क्या काम किए थे, तो सबसे पहले एक उन्होंने पत्रिका चलाई थी वहाँ पे, इंडियन ओपिनियन, जो कि आपकी किन-किन भाषाओं में छपती थी, गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी। फिर अठारह सौ चौरानवे में उन्होंने नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना करी। फिर बनाया उन्होंने टॉलस्टॉय फार्म और यहीं पे वो निवास करते थे। और 1904 में बनाया उन्होंने डरबन में फिनिक्स फार्म। अब गांधी जी किसको सपोर्ट करते थे, दार्शनिक अराजकतावाद, फिलोसॉफिकल अनार्किस्ट, सत्य और अहिंसा। इसको उन्होंने राम राज्य के दो जो महत्वपूर्ण पहलू बताए थे वो बताए थे, सत्य और अहिंसा। ये तो सभी को पता होगा कि सत्य और अहिंसा के रास्ते पे गांधी जी चलते थे। फिर जब वो भारत आ गए थे तो उन्होंने आश्रम बनाया था, साबरमती आश्रम। तो उससे पहले उन्होंने इस नाम, इसका आश्रम का जो नाम दिया था सत्याग्रह आश्रम, यानी सत्याग्रह आश्रम और साबरमती आश्रम एक ही चीज़ है। 1915 में ये बनाया था उन्होंने साबरमती अहमदाबाद के कोचरब क्षेत्र में। उसके बाद इस सत्याग्रह आश्रम को शिफ्ट कर दिया गया साबरमती नदी के किनारे, तो इसका नाम, इसका नाम रख दिया गया साबरमती आश्रम। और शिफ्ट किया कब किया था उन्होंने, 1917 में।
अब गांधी जी के राजनीतिक गुरु किसको माना जाता है? तो ये माना जाता है गोपाल कृष्ण गोखले को, बहुत बारी मैं आपको बता चुकी हूँ। अब सबसे पहला सत्याग्रह, गांधी जी ने जो सत्याग्रह किए थे या आंदोलन किए थे वो थे चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा। ये लगातार हुए थे 1917-18 में दो। अब इनको कैसे याद करना है, क्वेश्चन में आता है कि इनको अरेंज करो, तो ये आता है चंपा ने खाई अहमद की खीर, चंपा ने खाई अहमद की खीर। तो चंपा से हो गया चंपारण। ये सब बताऊंगी कि मैं क्यों क्यों हुए थे। अहमदाबाद, अहमद की हो गया अहमदाबाद मिल हड़ताल, और खेड़ा, खेड़ा से हो गया आप, खीर से हो गया आपका खेड़ा आंदोलन, ये भी आपका 18 में ही हुआ है। एक अहमदाबाद मिल हड़ताल से क्वेश्चन ए आर ओ वाले में भी आया था। अब देखो चंपारण जो आंदोलन हुआ था ये बिहार क्षेत्र में हुआ था। यहाँ से देखते हैं इसको, ये बिहार में हुआ था और क्यों हुआ था, तो वहाँ पे क्या करा था अंग्रेजों ने, शुरू कर दी थी तिनकठिया पद्धति। तिनकठिया पद्धति, ये क्वेश्चन यही बनता है एज it is कि तिनकठिया पद्धति क्या थी या फिर चंपारण में जो आंदोलन हुआ था वो किस पद्धति के विरोध में हुआ था। अंग्रेजों ने बोला कि थ्री अपॉइंट ट्वेंटी, तीन बटे बीस भाग जो होगा आपकी भूमिका, वहाँ पे इंडिगो, इंडिगो या नील की खेती अनिवार्य कर दी गई थी। तो उसके विरोध में क्या हुआ कि जो राजकुमार शुक्ल जी थे बिहार के, 1917 में ये गए गांधी जी के पास कि वहाँ के लोगों की मदद करो, क्योंकि गांधी जी नेशनल नेता थे। तो राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर, क्वेश्चन ये भी है कि किसके आग्रह पर गांधी जी चंपारण गए थे, तो राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर। तो फिर गांधी जी ने चंपारण में पहला सत्याग्रह, क्वेश्चन है सबसे पहला सत्याग्रह कब किया था गांधी जी द्वारा, तो 1917 में चंपारण बिहार में। और इसी टाइम पे गांधी जी के आगे महात्मा शब्द जोड़ा गया था, और किसने दिया था वो महात्मा शब्द, रविन्द्रनाथ टैगोर ने। फिर चंपा के बाद आया आपका अहमद, अहमदाबाद मिल हड़ताल। तो इसमें ये किसान, पहले वाले में तो ये किसानों से जुड़े थे, दूसरे वाले में थे कि जो मिल के वर्कर होते, मजदूर होते हैं, उनकी कुछ सैलरी की प्रॉब्लम हो रही थी, उसकी वजह से ये हड़ताल हुई थी। और पहली बार गांधी जी ने भूख हड़ताल कब की थी, ये करी थी अहमदाबाद मिल हड़ताल में, और ये हुई थी आपकी फरवरी, फरवरी मार्च में 1918 में। फिर हुआ था आपका खेड़ा आंदोलन 22 मार्च 1918 को, और फिर हुआ था आपका असहयोग, असहयोग शुरू हुआ था आपका 1920 में और 1922 तक चला था। फिर चौरा चौरी कांड के विरोध जब हुआ था उसके बाद उन्होंने दुखी होकर उसे बंद कर लिया था। असहयोग को मैं आगे बताऊंगी 1920 में। तो अभी आप 1917, 18, 18 वाला पोर्शन देख रहे हैं। फिर एक क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से किस में से गांधी जी जुड़े हुए नहीं थे, तो एक हुआ था बारदोली सत्याग्रह।
तो इससे जुड़े हुए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल और ये हुआ था 1928 में। और गांधी जी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी? ये दी थी सुभाष चंद्र बोस ने, ये दी थी 1944 के टाइम पे, जब फाइनली हम लोग आज़ादी के लिए लास्ट लड़ाई लड़ रहे थे तो सुभाष चंद्र बोस जी ने रेडियो में कुछ कहा था कि अब अंतिम लड़ाई शुरू हो गई है, तो राष्ट्रपिता हमें अपना आशीर्वाद दे। दो इनके बीच, गांधी जी के बीच और सुभाष चंद्र बोस के बीच ज़्यादा बनती नहीं थी, बट उस टाइम पे सुभाष चंद्र बोस जी ने इनको राष्ट्रपिता की उपाधि दी थी। फिर है कि स्वतंत्रता आंदोलन के टाइम पे महात्मा गांधी के जो करीबी मित्र कौन थे, जो कि अंग्रेज थे, ये थे चार्ली एंड्रूज। इनको दीन दीनबंधु एंड्रूज भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन है कि दीनबंधु किसको उपाधि दी गई है, दीनबंधु किसका अन्य नाम है, तो वो है चार्ली एंड्रूज का। ये गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था द्वितीय, उसमें गांधी जी के साथ गए थे। अब एक चीज़ यह है कि क्या जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी तो गांधी जी कांग्रेस के सदस्य थे या नहीं थे? तो गांधी जी ऑफिशियली कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, उन्होंने 1934 में कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। बट वो वैसे तो जुड़े हुए नहीं थे, बट अपनी राय वो कांग्रेस को देते रहते थे। और उन्होंने ये भी कहा था कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ तो गांधी जी के ही वचन थे कि कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए। अभी चंपारण वाला आप पढ़ चुके हो, अब 18 तक हो गया, अब है 1919। फिर 19 भी इम्पॉर्टेंट है, क्यों हुआ था इम्पॉर्टेंट? क्योंकि इस टाइम पे हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। अब ये है कि रॉलेट एक्ट था क्या? तो जो भारत में क्रांतिकारी गतिविधियां चल रही थी, इनको कुचलने के लिए 1917 में न्यायाधीश सिडनी रॉलेट, इसका नाम रॉलेट एक्ट क्यों पड़ा था, तो ये एक न्यायाधीश थे सिड-, सिडनी रॉलेट, इनकी अध्यक्षता में एक समिति बनी और मार्च 1919 को कानून पास हो गया भारत में रॉलेट एक्ट के नाम से। अब इसमें क्या था कि किसी भी जो क्रांतिकारी है उसको बिना मुकदमे के जेल में बंद कर दिया जाता था। तो इसका नाम भी पड़ा था बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का एक्ट या फिर कानून। अब उन्नीस सौ मार्च 1919 में ये एक्ट पारित हो गया है, यानी कि रॉलेट एक्ट शुरू हो गया है। आपको इसके मंथ भी ध्यान रखने हैं, क्योंकि कई बार ये ऐसे आ जाता है कि जैसे अभी आपने देखा चंपारण था, अहमद, अहमदाबाद था, अब उसके बीच में मार्च वो फैब में चला था और खेड़ा आंदोलन। तो यहाँ पे जो, यहाँ पे इसको एक और फॉर्मूला बना सकते हैं कि चंपा ने खाई अहमद जी की खीर, तो जा से जो आ रहा है बीच में जलियांवाला बाग हत्याकांड आ रहा है।
अब जो वॉइसराय था इस टाइम पे, ये था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। आपने 1919 का जो अधिनियम आया था, भारत सरकार अधिनियम, उसमें देखा होगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार था, जिसमें कि प्रांत में दोहरा शासन शुरू कर दिया गया था। तो उस टाइम पे वाइसराय कौन था? चेम्सफोर्ड। और जो अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला कदम, तो ये था रॉलेट सत्याग्रह। जो ऊपर चंपारण वाला सत्याग्रह हुआ था वो केवल बिहार में हुआ था, वो पूरे भारत में नहीं हुआ था। लेकिन जो पूरे भारत में शुरू हुआ वो हुआ था रॉलेट सत्याग्रह। अब इस एक्ट का, जो रॉलेट एक्ट का पूरा नाम था वो था the anarchical and revolutionary crime act. Rowlatt act तो जो सिडनी रॉलेट था उनके नाम पे इसको रॉलेट एक्ट कह दिया गया। और जो 6 अप्रैल 1919 में गांधी जी ने देशव्यापी हड़ताल चलाई थी और 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। दो लोग थे, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल। इन्होंने बना बुलाई थी अमृतसर में वैसाखी के दिन एक सार्वजनिक सभा। लेकिन जनरल डायर था, उसने क्या कर दिया, लोगों पे जो निहत्थे लोग थे बैठे हुए थे चुपचाप, उन पे गोलियां चला दी और एक हज़ार लोगों से भी ज़्यादा लोगों की वहाँ पे हत्या कर दी गई थी। तो इसके विरोध में फिर लोगों, हमारे देश के जो लोग थे उन्होंने क्या क्या किया, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, इन्होंने अपनी सर या फिर जो नाइट, दो उपाधियाँ ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा इनको दी गई थी, इसको वापस कर दिया गया। शंकरन नायर थे, ये वायसराय कार्यकारिणी परिषद के सदस्य थे, इन्होंने वहाँ से इस्तीफा दे दिया। अब जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, इसके जांच के लिए एक आयोग बनाया गया, हंटर आयोग। तो क्वेश्चन बनता है हंटर आयोग किस वजह से बना था, तो ये बना था, ये पहले तो वैसे रॉलेट एक्ट की ही जांच के लिए बना हुआ था, तो अब फिर बाद में इसको जांच करनी पड़ी, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ उसकी भी इसने जांच करी थी। तो ये बना मार्च 1920 में, एक्चुअली ये पहले ही बन गया था जलियांवाला हत्याकांड से पहले ही। और इसने क्या बोला, इसने जो जनरल डायर था उसको क्लीन चिट दे दी थी, केवल उसको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ा था, बाकी उसको बल्कि ब्रिटेन के बहुत सारे जो पत्र पत्रिकाएं थे उसमें उसको बहुत सम्मान दिया गया था, उसको मान की तलवार तक का सम्मान ब्रिटेन में दिया गया और उसके पत्र पत्रिकाओं में भी उसको ब्रिटिश साम्राज्य का शेर कहा कहलाया गया। और हंटर आयोग ने भी केवल ये बोला कि वहाँ पे ज़रूरी था गोलियाँ चलाना, बस उसे निर्णय की भूल बताया गया। अब एक तो था जनरल डायर और एक था माइकल ओ डायर। ये क्या था, उस टाइम पे पंजाब का गवर्नर गवर्नर था, ये भी उसमें शामिल था। एक तो जनरल डायर हो गया और एक है माइकल ओ डायर। तो बहुत टाइम बाद यानी कि 1940 में, उन्नीस सौ उन्नीस में तो ये जन जलियांवाला बाग का कांड हुआ है और 1940 में उधम सिंह, एक क्रांतिकारी था, इसने वहाँ जाकर ब्रिटेन में जाकर माइकल ओ डायर पे गोली चलाई थी और उसकी हत्या कर दी थी और तब इसको हुई थी फांसी। तो क्वेश्चन माइकल ओ डायर का भी बनता है। ये था पंजाब का गवर्नर और इसकी हत्या किसने करी थी? उधम सिंह ने। माइकल ओ डायर और जनरल डायर दो अलग-अलग लोग हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब जो मांटेग्यू था इसने क्या बोला? इसने कहा ये निवारक हत्या थी, जरूरी थी ये हत्या, ठीक है। लेकिन जबकि जो दीनबंधु एंड्रूज थे, आपको मैंने अभी दीनबंधु बताया, इन्होंने बोला था कि ये जानबूझकर की गई क्रूर हत्या थी। अब 1919 में आपने जलियांवाला बाग हत्याकांड देख लिया, फिर उसी टाइम पे हुआ है खिलाफत आंदोलन, उसके बाद हुआ है खिलाफत आंदोलन। अब खिलाफत आंदोलन क्यों हुआ था? खिलाफत आंदोलन का भारत से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन उस टाइम पे जो भारतीय मुसलमान थे ये तुर्की खलीफा को अपना खलीफा मानते थे। लेकिन जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो अंग्रेजों ने क्या करा कि तुर्की साम्राज्य का विघटन कर दिया, तो इसके विरोध में भारतीय मुसलमान भी आ गए थे। अब क्वेश्चन है कि खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था? तो ये शुरू किया था अली बंधुओं ने, मोहम्मद अली और शौकत अली दो बं, दो भाई थे, इन्होंने खिलाफत आंदोलन भारत में शुरू किया था और इसमें इस इस आंदोलन को समर्थन दिया था गांधी जी ने, बल्कि ये उसके अध्यक्ष भी बने थे। महात्मा गांधी खिलाफत आंदोलन के समर्थक भी थे और उसके अध्यक्ष बने थे। 23 नवंबर 1919 को शुरू हुआ था। अब महात्मा गांधी क्यों जुड़े थे? महात्मा गांधी इसलिए जुड़े थे क्योंकि वो भारतीय मुसलमानों को अंग्रेजों के खिलाफ जो है उनका विरोध लेना चाहते थे और भारतीय मुसलमानों को भी वो साथ चाहते थे। और उन्होंने इसके लिए कहा भी था कि यहाँ पे हिंदू मुस्लिम एकता का ये एक प्रतीक होगा। लेकिन जो मोहम्मद जिन्ना था, मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि बाद में पाकिस्तान का जो फर्स्ट प्रधानमंत्री भी बना था, उसने इसका विरोध किया था। उसने गांधी जी का विरोध किया कि आप, वो उस टाइम पे राष्ट्रवादी नेता था, उसने साफ बोला कि आप मुसलमानों को, ये उनका अलग विरोध है, इसको अपने फ़ायदे के लिए यहाँ पे यूज़ ना करें। फिर सितंबर 1919 को बना था अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी, इसका गठन हुआ सितंबर 1919 को। 1920 में हुआ था इलाहाबाद सभा। 1920 से ही गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया था और उन्होंने जो खिलाफत में, जो खिलाफत आंदोलन में लोग थे उनको भी सजेस्ट किया कि आप लोग भी असहयोग आंदोलन छेड़ दें। 1919 से और 22 तक, तो यहाँ पे दोनों चीज़ें चली हैं। 1919 में तो आपका खिलाफत आंदोलन शुरू हो गया है 1919 में खिलाफत और 1920 में हुआ है आपका असहयोग आंदोलन शुरू। तो इसको हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में किस आंदोलन को देखा जाता है? तो खिलाफत और असहयोग, जो कि चला है 1920 से 1919 से 22 तक, क्योंकि 22 में आपका असहयोग वापस ले लिया गया था। फिर है एक मोपला आंदोलन। तो क्वेश्चन है कि मोपला आंदोलन किसकी शाखा थी, कौन से आंदोलन की? तो ये थी खिलाफत आंदोलन की शाखा। वैसे मोपला आंदोलन एक अलग आंदोलन था जो कि केरल, केरला का मोपला ऐसे याद कर सकते हो, जो कि केरला में 1921 में हुआ था। काश्तकारों के द्वारा ये आंदोलन चलाया गया था और उसी टाइम पे वहाँ पे खिलाफत आंदोलन भी बहुत उग्र रूप में था। तो खिलाफत और मोपला कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि कौन से लोग किसके, कौन सा लोग कौन सा आंदोलन चला रहे हैं, तो ये दोनों मिक्स होके एक ही बन गए थे, मोपला और खिलाफत। तो क्वेश्चन यही बनता है कि मोपला आंदोलन किसकी शाखा थी। फिर आया था आपका 1920 में असहयोग आंदोलन, बहुत इंपॉर्टेंट है असहयोग आंदोलन। अब 1920 का जो असहयोग आंदोलन है कब से कब तक चला है? 1920 से 1922 तक। अभी तक 1919 तक की आपने सारी घटनाएं देख ली, अब 1920 से 22 तक का हिसाब यहाँ पे होगा। तो सितंबर 1920 का जो कलकत्ता कांग्रेस का विशेष अधिवेशन, एक उनका वार्षिक अधिवेशन होता था हर साल जिसमें अध्यक्ष बनते थे, मैं बता भी रही हूँ जो जो मेन अधिवेशन हुए उनके अध्यक्ष, और एक विशेष अधिवेशन हुआ इनका सितंबर में, इन्होंने वहाँ पे दिया असहयोग का प्रस्ताव। और दिसंबर 1920 नागपुर का जो वार्षिक अधिवेशन है वहाँ से ये प्रस्तावित हो गया और असहयोग शुरू हो गया। तो असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ है? दिसंबर 1920 में। और गांधी जी द्वारा जो प्रथम जन आंदोलन था, अभी तक के तीन दो क्वेश्चन आपने ऊपर अलग पढ़ लिए हैं। प्रथम जन आंदोलन जो हुआ था वो था असहयोग आंदोलन, और इसमें गांधी जी ने घोषणा की थी या नारा दिया था कि एक वर्ष में हमें स्वराज चाहिए। और इसी आंदोलन के तहत गांधी जी ने केसरे हिंद की जो उपाधि उन्हें ब्रिटिश गवर्नमेंट ने दी थी उसे लौटा दिया था। केसरे हिंद की उपाधि वापस की थी। बहुत सारे लोगों ने अपनी जो वकालत कर रहे थे उसका त्याग कर दिया था, जिनमें ये लोग थे सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, विट्ठल भाई पटेल और वल्लभ भाई पटेल। दो तो भाई भाई पटेल हैं, जवाहरलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू ये फादर और सन हैं, और सी आर दास और राजेंद्र प्रसाद दो ये थे। अब ये है कि असहयोग आंदोलन वापस क्यों लिया गया, तो चौरा चौ, चौरी चौरा एक कांड हुआ था, चौरी चौरा कांड 1922 में। ये गोरखपुर, गोरखपुर जो जगह है उस ज़िले के एक जो स्थान था चौरी चौरा, वहाँ पे जो थाना था, पुलिस स्टेशन था, वहाँ पे कुछ लोगों ने आग लगा ली थी और बहुत सारे जो पुलिसकर्मी थे वो जल गए थे और मर गए थे। तो इससे दुखी होकर गांधी जी ने अपना आंदोलन वापस ले लिया था, असहयोग आंदोलन। अब ये है कि आ, कब हुआ था चौ, चौरी चौरा हत्याकांड? ये हुआ था 5 फरवरी 1922 को। अब गोरखपुर को आप गोरखपुर पढ़िए, फुर से आपको याद हो जाएगा फरवरी, गोरखपुर से आपको फरवरी रहेगा। फरवरी 1922 में हुआ है। ज़्यादातर आपको महीने ध्यान रखने हैं क्योंकि अगर आपको ऐसे अरेंज करने के लिए आ गया तो एक ही साल में बहुत सारी घटनाएं हुई हैं, तो आपको फरवरी मार्च तक ध्यान रखना पड़ता है। और अगर आप गोरखपुर को गिने तो इसमें आते हैं पाँच, पाँच पाँच अक्षर आ रहे हैं तो पाँच फरवरी, इससे आपको याद हो जाएगा कि पाँच फरवरी को ये चौरी चौरा कांड हुआ था। और ठीक एक हफ्ते बाद बारह फरवरी 1922 को, चौरी चौरा के एक हफ्ते बाद बारदोली में इन्होंने ये जो असहयोग आंदोलन चल रहा था इसको वापस ले लिया। तो अब आपका हो चुका है 1922 तक। अब आते हैं हम ठीक 1923 में। तो 1923 में हुआ था स्वराज पार्टी का गठन। अब जब असहयोग आंदोलन हो गया वो सफल नहीं रहा, उसकी असफलता के बाद बनाई स्वराज पार्टी। और जो 1919 का भारत सरकार अधिनियम आया था या फिर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था, उसके विरोध में इन्होंने बनाई थी स्वराज पार्टी। और किसने बनाई थी? ये बनाई थी सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। ये दोनों या नाम याद रखने हैं, ज़्यादातर मोतीलाल नेहरू ही ऑप्शन में रहता है, लेकिन आपको सी आर दास भी ध्यान रखना है। अगर दो नाम आ गए कि निम्न में से किसके द्वारा बनी थी, तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। इनको देशबंधु चितरंजन दास भी कहा जाता है। दीनबंधु तो आपने देख लिया, दीनबंधु कौन था? एंड्रयूज। देशबंधु कौन था? चितरंजन दास, सी आर दास। अब एक चीज़ थी कि एक तो कर रहे थे इसका विरोध जो 1919 का भारत शासन अधिनियम आया था, और एक कुछ लोग कर रहे थे सपोर्ट, यानी कि कांग्रेस भी दो भागों में बट गई थी कि जो एक तो सपोर्ट में थे और एक थे विरोध में। जो सपोर्ट में थे वो अपने आप ही कांग्रेस से अलग हो गए, उन्होंने बना दी इंडियन लिबरल फेडरेशन। इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन बने? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ये कर रहे हैं इसको सपोर्ट। और कुछ कांग्रेस में जो विरोध में थे उन्होंने अपनी अलग होके बना दी स्वराज पार्टी, यानी कि कांग्रेस तीन भागों में बढ़ गई। एक तो कांग्रेस कांग्रेस ही है, एक स्वराज पार्टी अपनी अलग बन गई और दूसरी बन गई इंडियन लिबरल फेडरेशन।
अब है कि एक क्वेश्चन बना है यहाँ पे कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली केंद्रीय विधानसभा का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन बना था? तो ये बना था विट्ठल भाई जे पटेल, जो कि कब बने थे? 1925 में बने थे। और ये स्वराज पार्टी के सह संस्थापकों में भी एक थे। ये इन्होंने, ये भी स्वराज पार्टी के सपोर्ट में थे। अब इतना हो चुका है, आज हमारा 1923 तक का कंप्लीट हो गया है। कल हम करेंगे अपना 1927 से या साइमन कमीशन जब आया था और 1947 तक, यानी कि पूरे 20 साल में क्या-क्या घटनाएं हुई वो हम आगे की वीडियोस में देखेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है। आप लोग पढ़ते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए। Good luck, take care, bye bye.